हेलो क्यूटीज़, आप सभी लोगों का स्वागत है Movies Panghat में। आज हम बात करने वाले हैं meeting you is luckiest thing to me का एपिसोड टू की। एपिसोड की स्टार्टिंग होती है जुनसिंग बाथरूम में नहा रहा होता है और तभी वहाँ पर लिंजी गेट खोल देती है और जब वो देखती है कि जुनसिंग ऑलरेडी बाथरूम में था तो वो जल्दी जल्दी गेट बंद करती है और जुनसिंग को भी बड़ा अजीब लगता है कि कैसे किसी के बाथरूम में घुस सकती है, वो उसको डांटता भी है। तो वो बोल देती है कि सॉरी, मुझे घर की ही आदत थी, घर पे मुझे कभी नॉक नहीं करना पड़ा, प्लीज़ सॉरी। फिर वो देखती है कि जुनसिंग जैसी बाथरूम से आया है, उसने टी शर्ट उल्टी पहन रखी थी, तो वो बता देती है कि तुम्हारी टी शर्ट उल्टी है। पर जुनसिंग ऑलरेडी लिंजी से गुस्सा था तो वो बोल देता है कि यही फैशन चल रहा है और इसका डिज़ाइन ऐसे ही है। फिर वो वहाँ से चला जाता है। फिर लिंजी सोच रही होती है कि मैं फ़ैशन में इतनी बुरी भी नहीं हूँ, मैंने तो कभी ऐसा डिज़ाइन नहीं देखा। फिर दिखाते हैं जुनसिंग अपने रूम में आता है, गेट बंद कर लेता है और काफ़ी उसको फ्रस्ट्रेशन हो रही थी। फिर दिखाते हैं जुनसिंग अपने स्कूल में होता है, तभी एक अलमीरा से एक लड़की निकलती है, वही हमारी लिंजी, और वो उसके पास आने लगती है बिल्कुल भूत जैसे, और वो उससे कहती है कि मैं तुम्हारी फ्रेंड बनने वाली हूँ, मैं तुमसे प्यार करती हूँ। और उसे देख के एकदम से जुनसिंग डर जाता है। फिर वो उठता है तो एक्चुअल में सब कुछ सपना देख रहा था, क्योंकि वो लिंजी से इतना परेशान हो चुका था, तो अब उसको ऐसा लग रहा था कि लिंजी का भूत उसका पीछा कर रहा है। फिर वो देखता है कि उसके पास पानी भी ख़त्म हो गया था, तो वो किचन में जाता है पानी पीने के लिए, बट वहाँ पर उसको एक लड़की दिख जाती है जो छुपी हुई थी। उसको फिर से डर लग जाता है कि कहीं सच में भूत ही तो नहीं है। फिर वो सब जाके देखता है पास में, तो वो लिंजी ही थी। फिर एकदम से लिंजी भी खड़ी हो जाती है, दोनों चिल्लाने लगते हैं। फिर जुनसिंग सारी लाइट्स ऑन कर देता है और वो लिंजी से कहता है कि ये तुम कर क्या रही हो यहाँ पर। लिंजी भी कहती है कि मुझे भी नींद नहीं आ रही थी, मैं पानी पीने के लिए आई थी और फिर मुझे थोड़ी आवाज़ आई तो मुझे लगा तुम ही आ रहे होगे और तुमने मुझसे कहा था कि मैं तुम्हें आगे परेशान ना करूँ, तो इसलिए मैं छुप गई। जुनसिंग बोलता है कि अब इसमें भी मेरी गलती हो गई, अब मैं तुम्हें कुछ बोल भी नहीं सकता हूँ। और फिर वो वहाँ से गुस्से में अपना कप उठा के जाने लगता है, बट लिंजी उससे बोलती है कि तुम अपना कप नहीं लेके जा रहे हो बल्कि टोमेटो सॉस लेके जा रहे हो। फिर जुनसिंग अपने हाथ में देखता है और वो लिंजी से बोल देता है कि हाँ बस मुझे यही चाहिए थी और इसी के लिए लेने में आया था यहाँ पे, और फिर अपने रूम में चला जाता है। लिंजी भी अपने रूम में जाती है और वो भी बड़ी परेशान थी कि बताओ इसको तो, इससे तो मुझे फ्रेंडशिप करनी थी और मेरी वजह से इसको क्या क्या नहीं झेलना पड़ गया। पहले ही दिन हम मिले और इसको पनिशमेंट मिल गया, सबसे माफ़ी मांगनी पड़ी और मैंने अब इसको डरा भी दिया है, अब तो मेरी स्टोरी बिल्कुल ख़त्म ही हो गई। जुनसिंग को भी अपने रूम में नींद नहीं आ रही थी। फिर मॉर्निंग में दिखाते हैं वो ब्रश कर रहा था और वो देखता है कि थोड़ा अजीब लग रहा है, तो वो क्रीम चेक करता है तो एक्चुअल में वो टूथपेस्ट नहीं था बल्कि फेशियल क्रीम थी। और अब उनकी इस बाथरूम में बहुत सारी लिंजी की चीज़ें भी आ गई थी, जिसको देख के जुनसिंग और ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है। फिर दिखाते हैं जुनसिंग की मॉम जुनसिंग से बोलती है कि लिंजी को अच्छे से स्कूल में ले जाना और सही सलामत उसको वापस भी ले आना। जब जुनसिंग की मॉम वहाँ से चली जाती हैं तो लिंजी उसके साथ साइकिल पे बैठ जाती है, पर जुनसिंग उसको हटा देता है कि साइकिल से मैं तुम्हें नहीं लेके जाऊँगा और एक बात सुन लो, स्कूल में किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि हम दोनों साथ साथ रहते हैं और वो उसको रास्ता बता देता है कि ऐसे करके तुम स्कूल पहुँच जाना। जब लिंजी स्कूल पहुँचती है तो वो देखती है कि जुनसिंग के पास एक लड़की आ गई है, वो उससे कुछ क्वेश्चन पुटअप कर रही है। तभी वहाँ पर उसकी फ्रेंड जियांग आ जाती है और वो जियांग से पूछती है कि ये स्कूल में इतना ही ज़्यादा फेमस है क्या? जियांग बोलती है कि हमारे स्कूल में दो टाइप के लड़के फेमस हैं, एक तो वो जिनके स्कोर अच्छे आते हैं और दूसरे वो जो स्पोर्ट्स में बहुत अच्छे हैं। बट यहाँ पर तो जुनसिंग दोनों ही चीज़ों में बहुत ज़्यादा अच्छा है तो वो स्कूल में बहुत ही ज़्यादा फेमस है। फिर दिखाते हैं जब लिंजी जुनसिंग के साथ उसकी सीट पे बैठ जाती है तो वो देखती है जो लड़की जुनसिंग से क्वेश्चन पुटअप कर रही थी वो बार बार लिंजी की साइड देखे जा रही थी। वो जियांग से पूछती है कि देखिए लड़की मेरी साइड ऐसी क्यों घूर रही है? तो जियांग भी उसको बताती है कि हाँ लियो तुझे बहुत देर से ऐसे ही देखे जा रही है। फिर वहाँ पे उनकी क्लास स्टार्ट हो जाती है, उनकी टीचर आके उनको बताती है कि उनको एक इंग्लिश प्ले करना है और उनकी क्योंकि क्लास का रिप्रेजेंटेटिव जुनसिंग था तो वो उसी को कह देती है कि ये प्ले के तुम मॉनिटर रहोगे और अपने साथ पाँच छः बच्चों को और ले लो। तो वो क्लास में बोल देता है कौन कौन इसमें वॉलंटियर करना चाहता है।
इसमें लियू भी पार्टिसिपेट कर लेती है और उसकी देखा देख लिंजी भी पार्टिसिपेट कर लेती है।
दिखाते हैं वो प्ले को डिस्कस कर रहे होते हैं और जुनसिंग उनको बता देता है कि एक सिंपल सा प्ले है, इसमें सेल्स के बारे में बात करनी है। आरबीसी और डब्ल्यूबीसी मिलकर निमोनिया के वायरस को भगाने वाले हैं। तो उसमें सब वो कैरेक्टर चूज़ कर रहे थे, तो वो डब्ल्यूबीसी तो खुद ही जुनसिंग चूज़ कर लेता है और आरबीसी के लिए लियू बोल देती है कि वो प्ले कर लेगी क्योंकि लास्ट में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी को हक भी करना था। उसकी बात सुन के लिंजी बोल देती है कि तो फिर इस रोल को मैं भी प्ले करना चाहती हूँ। लियू लिंजी से पूछ लेती है कि तुम्हारी इंग्लिश भी ठीक ठाक है, तुम ढंग से बोल भी पाओगी? तो वो कह देती है मुझे थोड़ी ना बोलना है, जियांग बोलेगा। बट जियांग का बिल्कुल भी मन नहीं था क्योंकि वो लाइन काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग थी और उसमें काफ़ी हार्ड वर्ड्स यूज़ होने थे। बट फिर भी जब लिंजी और जियांग उसको प्रेशराइज़ कर देती हैं तो वो हाँ बोल देता है कि हाँ मैं ही रोल प्ले करूँगा और मैं ही अपने दोस्त को हक कर लूँगा। फिर दिखाते हैं क्लास की छुट्टी हो गई थी, सब बच्चे घर चले गए थे और तभी लियू आके लिंजी से बोल देती है कि हम लोग सब प्ले की प्रैक्टिस करने वाले हैं गार्डन में उस साइड। वो जगह सुन के लिंजी बोलती है कि ऐसे सीक्रेटिव तरीके से क्या प्ले की प्रैक्टिस करनी है, बट लियू बोल देती है कि मैंने थोड़ी ना डिसाइड किया है, जुनसिंग ने डिसाइड किया और सब लोग वहीं पर आएंगे, कौन सा तुम अकेले जा रही हो। इसलिए लिंजी उस जगह पर पहुंच जाती है और फिर वहाँ पर अपनी लाइन्स रिहर्स करने लगती है और वेट करने लगती है कि कब ये सब लोग आएंगे। रात हो गई थी बट कोई आता ही नहीं है, वो अकेले बैठी थी। फिर दिखाते हैं घर पे जुनसिंग टीवी देख रहा था, तभी उसकी मॉम आती हैं और वो कहती हैं कि लिंजी को बुला लो खाना खाने के लिए। पर जुनसिंग बोलता है कि लिंजी तो अभी तक घर पे आई नहीं, जिससे उस सुन के उसकी मॉम परेशान हो जाती हैं। वो कहती हैं कि बताओ अभी तक वो क्यों नहीं आई और अब तो उसको आने के लिए कोई बस भी नहीं मिलेगी, लास्ट बस भी जा चुकी होगी, वो घर कैसे पहुँचेगी।
जब वो देखता है कि उसकी मॉम इतनी परेशान हो रही है तो वो बोल देता है कि ठीक है, मैं उसको ढूँढने के लिए जाता हूँ।
फिर दिखाते हैं लिंजी बैठी हुई होती है, तभी उसको ऐसा लगता है कि कोई आसपास है और उसको आवाज़ आती है, दो सिक्योरिटी गार्ड किसी को ढूंढ रहे होते हैं, तभी उसके वो मुँह पर कोई हाथ रख लेता है और उसको झाड़ी के पीछे ले जाता है। तो उसको पता चलता है कि वो काई है और वो यहीं पर डॉम्स में रहता है, उन्हीं के स्कूल में पढ़ता है और अभी वो रात को बाहर चला गया था इंटरनेट कैफ़े और इस टाइम पे अलाउ नहीं है कि वो लोग बाहर जा सकते हैं तो इसीलिए सिक्योरिटी गार्ड उसको ढूंढ रहे थे। बट काई लिंजी से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो चुका था। फिर वो उससे बोलता है कि अगर इन लोगों से बचना है तो हमें यहाँ से भागना पड़ेगा। फिर वो दोनों भागते हैं भागते हैं, गार्ड से छुप जाते हैं और फिर जब गार्ड्स वहाँ से चले जाते हैं तो वो लिंजी से कहता है कि तुम मुझसे डरी नहीं, तुम बहुत अच्छी लड़की हो, हम कल स्कूल में मिलते हैं। क्योंकि फिर लिंजी का ये मन हो रहा था कि वो घर पे जल्द से जल्द पहुँचे, काफ़ी ज़्यादा रात हो गई थी। और फिर काई और लिंजी दोनों में फ्रेंडशिप भी हो गई थी। जब लिंजी जा रही थी तो उसको जुनसिंग मिल जाता है और वो उससे पूछता है कि इतनी रात कहाँ पे हो गई थी, तुम्हें पता नहीं है जब हम दूसरों के घर रहते हैं तो हमें जल्दी घर पे पहुँच जाना चाहिए, उन दूसरे लोगों को चिंता होती रहती है। लिंजी भी बोल देती है कि इसमें मेरी गलती कहाँ थी, वो लियो ने मुझसे झूठ बोल दिया कि वहाँ पर रिहर्सल हो रही है और ये सब। वो जुनसिंग बोलता है कि वैसे तुम बहुत होशियार बनती फिरती हो, अभी तुम्हें समझ में नहीं आया कि तुम्हारे साथ झूठ बोला गया है। लिंजी भी बोल देती है कि मैंने उसकी बातों पे इसलिए भरोसा कर लिया था क्योंकि तुम्हारे नेचर का कुछ नहीं पता है और मैं तुम्हें अपसेट नहीं करना चाहती थी। मैं तो बस तुम्हारे साथ एक ऐसे छोटे से एनिमल की तरह रहना चाहती हूँ जो तुम्हारा बिल्कुल भी नुकसान ना करे, बस तुम्हारे साथ रहे। बट आजकल ऐसा हो रहा है कि कुछ ऐसी बातें हो जाती हैं जिससे मुझे डर लगा रहता है कि कहीं तुम दोस्त हो क्या मेरे दुश्मन ना बन जाओ। और वो इसी टाइप से बात कर रही होती है, उसकी बात सुन के जुनसिंग उससे कह देता है कि बस कितना ज़्यादा बोलती हो तुम। उसकी बात सुन के लिंजी को याद आता है कि जब वो जैंग के साथ जाया करती थी तो वो काफ़ी बोलती रहती थी, तो जैंग भी उससे ऐसी बोल दिया करता था। तो वो जुनसिंग से पूछती है कि प्लीज़ जो लाइन तुमने अभी बोली उसको रिपीट करो, और बार बार उसे रिपीट कराती रहती है। फिर नेक्स्ट डे स्कूल में दिखाते हैं लिंजी लियू से अपना बदला ले लेती है और क्लास में उसको काफ़ी ज़्यादा एम्बेरस कर देती है। फिर दिखाते हैं उन लोगों का प्ले स्टार्ट होने वाला था। प्ले से पहले जुन जियांग से कह देता है कि तुम्हें अच्छे से परफॉर्म करना पड़ेगा, पर जियांग की हालत ख़राब हो रही थी क्योंकि उससे लाइन याद नहीं हो रही थी और लिंजी ये सब कुछ देख रही थी। फिर दिखाते हैं उन लोग का प्ले स्टार्ट होता है। जुनसिंग बहुत अच्छे से परफॉर्म करता है, फिर जियांग भी अच्छे से परफॉर्म कर रही होती है और जैसे ही आरबीसी मतलब जियांग का नंबर आता है उसकी तबीयत ख़राब हो गई थी। वो कह देता है कि मेरे पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, मैं परफॉर्म नहीं कर पाऊँगा। और वहाँ पे अनाउंस हो गया था कि आरबीसी को अब एंटर करना पड़ेगा। तभी वहाँ पे लिंजी आ जाती है आरबीसी बन के और वो सारी लाइंस बोल देती है। और लास्ट में जब आरबीसी और डब्ल्यूबीसी उस वायरस को हरा देते हैं तो आरबीसी एकदम से जाके डब्ल्यूबीसी को हक कर लेती है। फिर दिखाते हैं उस प्ले के बाद लिंजी
जुनसिंग को बता रही होती है कि स्टेज पे तो मुझे बहुत डर लग रहा था, मेरी आवाज़ भी कप कप आ रही थी, पर चलो सब काम ढंग से हो गया। जुनसिंग बोलता है कि वैसे तुम्हें जियांग की सारी लाइंस याद कैसे थी? लिंजी बोल देती है कि मैंने देखा था कि जियांग से वो लाइंस याद नहीं हो रही थी और तुम उसको कितना बोल रहे थे कि उसको ये अच्छे से परफॉर्म करना है, तो इसलिए मैंने भी उसकी लाइन याद कर ली थी कि प्ले में कोई प्रॉब्लम ना हो। लिंजी की बात सुन के जुनसिंग उसको थैंक यू बोल देता है और थैंक यू को सुन के लिंजी को यकीन ही नहीं हो रहा था। वो उससे कह देती है कि सिर्फ थैंक यू से काम नहीं चलेगा, तुम्हें ट्रीट भी देनी पड़ेगी और उसे मिल्क टी के लिए ले जाती है। वो आराम से बैठी हुई थी कि उसके फेवरेट मिल्क टी आने वाली है, पर जब वो मिल्क टी को पीती है तो उसको पता चलता है कि एक कप में तो खाली मिल्क है और दूसरे कप में सिर्फ टी ही है, वो भी विदाउट शुगर। ये सब देख के लिंजी को गुस्सा आ जाता है और वो उससे बोलती है कि तुमने क्या किया है, तो वो बोल देता है कि तुम मिल्क टी इतनी ज़्यादा पीती हो, वो तुम्हारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है, और उसे काफ़ी लंबा चौड़ा लेक्चर दे देता है। बट लिंजी को समझ में नहीं आ रहा था, वो उससे बिल्कुल मना कर देती है कि मुझे ये सारी बातें नहीं सुननी है और तुम तो बिल्कुल ऐसी बातें कर रहे हो जैसे टीवी पे एक्सपर्ट्स बोलते हैं। और फिर वो उससे कह देती है कि मेरे भाई को और मुझे सिर्फ ऐसी मिल्क टी पसंद है, उसको पूरा अपना ऑर्डर सुना देती है। पर जुनसिंग फिर उसकी बात पे ज़्यादा ध्यान नहीं देता और वो कह देता है तो खुद ही पी लो, और फिर वहाँ से जाने लगता है। लिंजी को गुस्सा आ रहा था, फिर वो भी गुस्से में उसके पीछे पीछे चल रही थी, बट अचानक से उसका पैर फिसल जाता है और जैसे उसका बैलेंस बिगड़ता है वो जुनसिंग के ऊपर आके गिरती है और गलती से उससे उसका ट्राउज़र नीचे खिसक जाता है। और फिर लिंजी उसके नेकर को देख के बोलती है कि तुम्हें भी शिनचैन पसंद है, और फिर अपना मुंह छिपा लेती है। बट जुनसिंग को तो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है, वो उससे कहता है छोड़ो मेरे कपड़े। और फिर यहीं पर ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.